नमस्कार दोस्तों, ऑल Exam Guide Guru के यूट्यूब चैनल पर मेरा नाम है सुजीत पांडे, आप सभी का स्वागत है। तो प्लीज इस वीडियो को पूरा देखिएगा, क्वेश्चन आपको आने वाले एग्जाम में मिल सकते हैं। कोई सा भी एग्जाम दे रहे हो, एसएससी, रेलवे, पीएससी या स्टेट लेवल का। तो करते हैं बिना देर के स्टार्ट। श्री गणेशाय नमः। पहला क्वेश्चन देखिए, प्रसव के दौरान कौन सा पश पीयूष हार्मोन निर्मुक्त होता है? तो प्रसव के दौरान आपका ऑक्सीटोसिन, ऑप्शन नंबर ए सही आंसर हो जाएगा। इनमें से कौन सी धातु इंसुलिन में उपस्थित होती है? इंसुलिन में जिंक उपस्थित होती है, ऑप्शन नंबर सी जिंक यहां पर इस प्रश्न के लिए सही आंसर हो जाएगा। हेमेटाइट डैश का एक अयस्क है, तो हेमेटाइट लोहे का अयस्क है, आयरन यहां पर भी लिखा हुआ है, आयरन या लोहा राइट आंसर हो जाएगा। सोडा पानी का आविष्कार किसके द्वारा किया गया? तो सोडा पानी का आविष्कार Joseph Priestley, option number B इस प्रश्न के लिए राइट आंसर हो जाएगा। गाठिया शरीर के जोड़ों में निम्नलिखित में से किसके कारण होता है? तो जो गाठिया हो जाता है शरीर के जोड़ों में वो हो जाता है आपका यूरिक एसिड जब जमा हो जाता है, ऑप्शन नंबर बी यहां पर राइट आंसर हो जाएगा। भारत में मलेरिया के पैंसठ प्रतिशत मामलों के लिए निम्नलिखित में से कौन सा परजीवी जिम्मेदार है? तो मलेरिया सबसे ज्यादा पी वेवाक्स, ऑप्शन नंबर यहां पर पी वेवाक्स बी सही आंसर है। रीढ़ की हड्डी और मस्तिष्क पर झिल्ली की सूजन से होने वाली बीमारी कौन सी है? तो झिल्ली की सूजन से आपका मेनिनजाइटिस, ऑप्शन नंबर डी यहां पर राइट आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित में से किसमें कार्बन होता है? तो कार्बन होता है आपका लिग्नाइट में, option number A lignite right answer है इस प्रश्न के लिए। टेफ्लॉन क्या है? तो टेफ्लॉन आपका फ्लोरोकार्बन कहलाता है, ऑप्शन नंबर ए फ्लोरोकार्बन इस प्रश्न के लिए सही आंसर है। लाफिंग गैस क्या है? तो लाफिंग गैस है आपकी nitrous oxide, option number A सही आंसर हो जाएगा, नाइट्रस ऑक्साइड। आरडीएक्स का आविष्कार किसने किया? तो आरडीएक्स के आविष्कारक थे Henning, option number D Henning right answer है। आरडीएक्स का फुल फॉर्म क्या होता है? कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए आरडीएक्स का फुल फॉर्म क्या होता है। आप सभी को पता होगा, जरूर कमेंट करना, मैं वेट करूंगा। निम्नलिखित ग्रंथियों में से कौन सा मानव शरीर में जोड़े में मौजूद होता है? तो मानव शरीर में जोड़े में आपका एड्रिनल ग्रंथि, ऑप्शन नंबर ए यहां पर राइट आंसर है। किडनी का निस्पंदन इकाई क्या है? तो किडनी की निस्पंदन इकाई है आपकी nephron, option number D nephron right answer है। इंसुलिन के स्राव के लिए निम्नलिखित में से कौन सी ग्रंथि जिम्मेवार है? तो इंसुलिन आपका अग्नाशय से निकलता है, पैंक्रियाज, ऑप्शन नंबर डी यहां पर सही आंसर हो जाएगा। घनियन का गठन किसके द्वारा होता है? तो घनियन का जो गठन होता है वो होता है आपका इलेक्ट्रॉनों की कमी के कारण, ऑप्शन नंबर यहां पर इलेक्ट्रॉन की कमी, ऑप्शन नंबर बी सही आंसर है, लॉस ऑफ इलेक्ट्रॉन।
गेहूँ का रस्ट एक रोग है तो ये कवक रोग कहलाता है, गेहूँ का कवक रोग है, ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर राइट आंसर है। टिक्का रोग किस फ़सल से संबंधित है? तो टिक्का रोग जो है वो मूंगफली की फ़सल से संबंधित है, ऑप्शन नंबर सी सही आंसर है, मूंगफली। चाय का लाल रतुआ रोग किसके कारण होता है? तो चाय का लाल रतुआ रोग जो होता है वो हरे शैवाल के कारण होता है, ऑप्शन नंबर डी ये सही आंसर हो जाएगा। डहलिया में पाई जाने वाली जड़ कौन सी है? तो डहलिया में आपकी पाई जाती है पुलकित जड़, ऑप्शन नंबर सी पुलकित जड़ यहाँ पर इस प्रश्न के लिए राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, इसमें पूछा गया है आपसे आरोही मूल किसमें पाए जाते हैं? तो आरोही मूल आपके पाए जाते हैं, यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा option number Piper betle, option number C सही आंसर इस प्रश्न के लिए। भौतिक गुण किस पर निर्भर करता है? जो भौतिक गुण होता है वो परमाणु के आकार पर निर्भर करता है, size of atom, option number A यहाँ पर राइट आंसर है। मैक्सवेल किसकी इकाई होती है? तो मैक्सवेल आपकी चुंबकीय प्रवाह मैग्नेटिक फ्लक्स की इकाई है, option number C magnetic flux या चुंबकीय प्रवाह राइट आंसर है। ठोस कोण की इकाई क्या होती है? तो ठोस कोण की इकाई होती है steradian, option number C steradian यहाँ पर इस प्रश्न के लिए राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, एक चालक के विद्युत प्रतिरोध की इकाई क्या है? चालक का जो विद्युत प्रतिरोध है उसकी इकाई होती है आपकी ohm, option number D ohm यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। आई वॉश में इस्तेमाल होने वाला एसिड कौन सा है? तो आई वॉश में इस्तेमाल होने वाला एसिड बोरिक एसिड होता है, option number C boric acid इस प्रश्न के लिए राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, मैलिक एसिड किसमें पाया जाता है? तो जो मैलिक एसिड है वो सेब में पाया जाता है, ऑप्शन नंबर ए एप्पल या सेब, इसमें मैलिक एसिड पाया जाता है। मलेरिया परजीवी और अमीबा किस समूह के अंतर्गत आते हैं? तो मलेरिया परजीवी और अमीबा ये आते हैं प्रोटोजोआ के अंतर्गत, option number A right answer हो जाएगा। निम्नलिखित में से किसे हरे रंग के प्रोटोजोआ के रूप में भी जाना जाता है? तो हरे रंग का प्रोटोजोआ ये जाना जाता है आपका ऑप्शन नंबर युगलीना को, ऑप्शन नंबर डी युगलीना यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा इस प्रश्न के लिए। उत्कृष्ट गैसों की इलेक्ट्रॉन बंधुता कितनी होती है? तो उत्कृष्ट गैसों की लगभग शून्य होती है, ऑलमोस्ट जीरो होती है उत्कृष्ट गैसों की इलेक्ट्रॉन बंधुता। इनमें से अधिकतम घनत्व वाली धातु कौन सी है? तो अधिकतम घनत्व आपका ऑप्शन नंबर डी ओएस यहाँ पर इस प्रश्न के लिए राइट आंसर हो जाएगा। अधिकतम घनत्व वाली धातु ओएस का फुल फॉर्म क्या होता है? कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए ओएस का फुल फॉर्म क्या है। निम्नलिखित चार तत्वों में निम्नलिखित में से किसकी आयनीकरण क्षमता सबसे अधिक होगी? तो सबसे अधिक आयनीकरण क्षमता होगी आर्गन की, ऑप्शन नंबर ए आर्गन यहां पर राइट आंसर हो जाएगा। ग्रीन ईयर रोग किस फसल से संबंधित है? तो जो ग्रीन ईयर रोग होता है वो बाजरे से संबंधित है, ऑप्शन नंबर सी बाजरा यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा इस प्रश्न के लिए। भारत में बिजली आपूर्ति लाइनों में किस पैरामीटर को स्थिर रखा जाता है? तो भारत में फ्रिक्वेंसी या आवृत्ति स्थिर रहती है, 50 हर्ट्ज चलती है हमारे यहाँ frequency, option number C right answer हो जाएगा इस प्रश्न के लिए। सबसे हल्का रेडियोधर्मी तत्व कौन सा है?
तो ऑप्शन के अनुसार आपका ट्रिटियम, ऑप्शन नंबर सी सबसे हल्का रेडियोधर्मी तत्व है। निम्नलिखित उद्योगों में से किसमें अभ्रक एक कच्चा माल के रूप में प्रयोग होता है? तो अभ्रक जो है, यहाँ पर जो ऑप्शन दिए गए हैं उसके अनुसार सही आंसर हो जाएगा विद्युत में, इलेक्ट्रिकल उद्योग में कच्चे माल के रूप में अभ्रक का यूज किया जाता है। अंगोरा ऊन किस से प्राप्त होती है? तो अंगोरा ऊन जो है वो खरगोश से प्राप्त होती है। ऑप्शन नंबर यहाँ पर खरगोश इस प्रश्न के लिए राइट आंसर हो जाएगा। अंगोरा नाम की बकरी भी होती है, लेकिन बकरी से कुछ और, ये अंगोरा ऊन खासतौर पर खरगोश से प्राप्त होता है, अंगोरा ऊन। एक पेंडुलम की अवधि किस पर निर्भर करेगी या किस पर निर्भर करती है? जो पेंडुलम होता है उसकी लंबाई पर उसकी अवधि निर्भर करेगी। जितना जो है लंबाई कम रहेगी उतना कम, जितना ज्यादा रहेगा उतना ज्यादा उसका अवधि रहेगी। निम्नलिखित में से लंबाई की सबसे छोटी इकाई कौन सी है? तो लंबाई की सबसे छोटी इकाई फर्मी मीटर होती है। ऑप्शन नंबर यहाँ पर डी इस प्रश्न के लिए राइट आंसर है। विद्युत परिपथ किसे कहते हैं? तो विद्युत परिपथ कहा जाता है किसी विद्युत धारा के सतत तथा बंद पथ को विद्युत परिपथ कहा जाता है। ऑप्शन नंबर ए। मानव शरीर के कौन से अंग में लसिका कोशिकाएं बनती हैं? तो मानव शरीर का आपका दीर्घअस्थि में लसिका कोशिकाएं बनेगी। ऑप्शन नंबर डी यहां पर सही आंसर हो जाएगा। टिक और माइट वास्तव में होते हैं, तो टिक और माइट ये मकड़ी वंशी होते हैं। ऑप्शन नंबर बी मकड़ी वंशी राइट आंसर हो जाएगा। नाभिक के अलावा कोशिका के किस कोशिकांग में डीएनए होता है? तो कोशिका के माइटोकॉन्ड्रिया में डीएनए होता है। ऑप्शन नंबर बी यहां पर राइट आंसर हो जाएगा। रेडियम किस खनिज से प्राप्त होता है? तो जो रेडियम होता है वो पिच ब्लेंड से प्राप्त होता है। Option number A right answer हो जाएगा। पृथ्वी की सतह पर सर्वाधिक मात्रा में कौन सी धातु है? तो पृथ्वी की सतह पर सर्वाधिक मात्रा में आपकी एल्यूमिनियम धातु है। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा तत्व नहीं है? तो यहाँ पर जो ऑप्शंस दिए गए हैं उसमें से एल्यूमिनियम, सोडियम और मरकरी ये सभी तत्व है। कांसा तत्व नहीं है। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर कांसा राइट आंसर है। रासायनिक रूप से साबुन क्या होता है? तो साबुन होता है वसा अम्लों के सोडियम लवण। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर इस प्रश्न के लिए राइट आंसर हो जाएगा, वसा अम्लों के सोडियम लवण। अगला क्वेश्चन देखिए, इसमें आपसे पूछा गया है निम्न में से सबसे बड़ी पत्ती वाला पौधा कौन सा है? तो सबसे बड़ी पत्तियां जो होती हैं वो होती हैं विक्टोरिया रीजिया की। Option number B Victoria regia right answer हो जाएगा। निम्न में से सबसे बड़ा फल किसका होता है? तो लोडोसिया, ऑप्शन नंबर सी इसका सबसे बड़ा फल होता है लोडोसिया का। किस अवरोध की कोर मतलब किनारे के प्रकाश का मुड़ना क्या कहलाता है? तो किसी अवरोध की कोर से या किनारे से प्रकाश जो मुड़ता है उसको विवर्तन कहा जाता है। Option number B right answer हो जाएगा। पानी में लोहे की सुई डूब जाती है लेकिन जहाज तैरता रहता है, यह किसका सिद्धांत है, किस सिद्धांत पर यह आधारित है? तो ये आर्किमिडीज का सिद्धांत है। Option number B right answer हो जाएगा। जल सतह पर तेल की परत, पतली परत रंगीन क्यों दिखाई देती है? जल की सतह पर एक तेल की पतली परत रंगीन जो दिखाई देती है उसका कारण है व्यतिकरण। Option number B right answer हो जाएगा, व्यतिकरण।
लेजर प्रिंटर में निम्नलिखित में से कौन सा एक लेजर प्रकार प्रस्तुत है? तो अर्धचालक लेजर, ये लेजर प्रिंटर का एक प्रकार है। कंप्यूटर को बताती है, कंप्यूटर को बताती है कि इसके उपकरणों का प्रयोग कैसे करना चाहिए, तो यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा ऑपरेटिंग सिस्टम बताती है कंप्यूटर को कि भैया उपकरणों का प्रयोग कैसे करेंगे, ऑपरेटिंग, ऑपरेटिंग सिस्टम ओएस। द्विनाम पद्धति के प्रतिपादक कौन है? तो द्विनाम पद्धति के प्रतिपादक आपके लीनियस, ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। एम्पियर मात्रक है तो एम्पियर जो है आपका विद्युत धारा का मात्रक है, ऑप्शन नंबर सी विद्युत धारा यहाँ पर इस प्रश्न के लिए राइट आंसर है। सेल्सियस पैमाने का जीरो डिग्री फ़ारेनहाइट स्केल के कितने डिग्री के बराबर होगा? तो ये होगा आपका ऑप्शन नंबर बत्तीस डिग्री के बराबर, option number B right answer है। संसार का सबसे छोटा पुष्प कौन सा है? सबसे छोटा पुष्प है वुल्फिया। आपको कमेंट करके बताना है संसार का सबसे बड़ा पुष्प कौन सा है। वुल्फिया सबसे छोटा तो सबसे बड़ा कौन सा है? महासागर का रंग नीला दिखाई देता है क्योंकि उस पर गिरने वाला प्रकाश कैसा रहेगा? तो प्रकीर्णित हो जाता है, ऑप्शन नंबर डी प्रकीर्णित हो जाता है। निम्नलिखित में से कौन सा पदार्थ चुंबकीय है? तो यहाँ पर जो ऑप्शंस दिए गए हैं उसमें से आपका चुंबकीय पदार्थ हो जाएगा nickel, option number C nickel यहाँ पर इस प्रश्न के लिए राइट आंसर है। महान वैज्ञानिक आर्किमिडीज किस देश से संबंधित थे? तो आर्किमिडीज का जो देश है वो है ग्रीस, ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर ग्रीस राइट आंसर हो जाएगा। परमाणु फाइल का प्रयोग कहाँ होता है? तो परमाणु फाइल का जो प्रयोग होता है वो ताप नाभिकीय संलयन के प्रचलन में, ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर इस प्रश्न के लिए राइट आंसर है। जटिल वैज्ञानिक गणनाओं के लिए प्रयोग किया जाता है, तो जटिल वैज्ञानिक गणनाओं के लिए आपका पास्कल का प्रयोग किया जाता है, ऑप्शन नंबर बी पास्कल यहाँ पर इस प्रश्न के लिए सही आंसर हो जाएगा। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। इसमें आपसे पूछा गया है किसी निश्चित द्रव के लिए वाष्पन की दर निर्भर करती है, तो किसी निश्चित द्रव के लिए जो वाष्पन की दर होती है वो निर्भर करेगी आपके द्रव के ताप पर, द्रव की खुली सतह के क्षेत्रफल पर, वायु के ताप पर, मतलब उपरोक्त सभी यहाँ पर इस प्रश्न के लिए सही आंसर हो जाएगा, उपरोक्त सभी पर निर्भर करेगी। अगला क्वेश्चन देखिए, रबड़ को कड़ा करने के लिए किस पदार्थ को मिलाया जाता है? तो रबड़ को कड़ा करने के लिए सल्फर को मिलाया जाता है, ऑप्शन नंबर सी सही आंसर है। समुद्र के पानी में सबसे अधिक लवण कौन सा होता है? तो सबसे अधिक लवण जो होगा वो सोडियम क्लोराइड होता है समुद्र के पानी में, ऑप्शन नंबर ए सही आंसर है। लोह अयस्क प्रकृति में किस अवस्था में पाए जाते हैं? तो लोह अयस्क ऑक्साइड के रूप में पाए जाते हैं, ऑप्शन नंबर ए सही आंसर हो जाएगा। जीवन के लिए सबसे विषैली गैस कौन सी होती है? तो जीवन के लिए सबसे विषैली गैस आपकी सीओ है, ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा।
बेकिंग सोडा का सही सूत्र क्या है? तो बेकिंग सोडा आपका N A H C O three, option number D right answer हो जाएगा। मानव शरीर के कौन से अंग में लसिका कोशिकाएं बनती हैं? तो लसिका कोशिकाएं बनती हैं आपकी तिल्ली में, ऑप्शन नंबर डी तिल्ली यहाँ पर राइट आंसर है। कैथोड किरणें बनी होती हैं तो कैथोड किरणें आपकी इलेक्ट्रॉन से बनी होती है, option number A electron right answer है इस प्रश्न के लिए। अनिश्चितता के सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया या किसने किया? तो हाइजेनबर्ग ने अनिश्चितता का सिद्धांत का प्रतिपादन किया है। सबसे अधिक विद्युत ऋणात्मक तत्व कौन सा है? तो सबसे अधिक विद्युत ऋणात्मक तत्व आपका फ्लोरीन है, ऑप्शन नंबर बी सही आंसर हो जाएगा। 18 कैरेट, कैरेट सोना होता है उसकी शुद्धता प्रतिशत कितनी होती है? तो 18 कैरेट करीब करीब पच्चीस, पचहत्तर प्रतिशत शुद्ध होता है, ऑप्शन नंबर डी पचहत्तर प्रतिशत राइट आंसर हो जाएगा। कमेंट करके बताइए हंड्रेड प्रतिशत शुद्ध सोना कितने कैरेट का होता है। फास्फोरस का अणुसूत्र क्या है? तो phosphorus P four, option number यहां पर सी सही आंसर हो जाएगा। लोहे का सबसे प्रचुर बहुल स्रोत क्या है? तो लोहा सबसे ज्यादा आपका हरी सब्जियों में पाया जाएगा, ऑप्शन नंबर बी यहां पर राइट आंसर हो जाएगा। मनुष्य के शरीर में यूरिया का अधिकतम मात्रा पाई जाती है, तो यूरिया आपके मूत्र में अधिकतम पाई जाती है, ऑप्शन नंबर सी सही आंसर है। पॉस्चराइजेशन का अर्थ क्या होता है? तो पॉस्चराइजेशन का अर्थ होता है बासठ डिग्री सेल्सियस पर 20 मिनट तक जल अथवा दूध को गर्म करना। फूल गोभी का अंश जो खाया जाता है उसे कहते हैं, तो फूल गोभी का अंश पुष्प रचना खाया जाता है। प्रकाश संश्लेषण के दौरान विस्तृत ऑक्सीजन कहाँ से आती है? तो प्रकाश संश्लेषण के दौरान जल से ऑक्सीजन आती है, ऑप्शन नंबर बी जल यहां पर इस प्रश्न के लिए राइट आंसर हो जाएगा। एंजाइम अनुपस्थित होते हैं, तो जो एंजाइम होते हैं वो वायरस में अनुपस्थित होते हैं, ऑप्शन नंबर डी सही आंसर है। फफूंदी में संचित खाद्य पदार्थ कौन सा है? तो फफूंदी में आपका लिग्निन रहता है, ऑप्शन नंबर बी ये खाद्य पदार्थ होता है। अफीम पाया जाता है, तो अफीम जो है जो पपावर सोमनीफेरम से पाया जाता है, ऑप्शन नंबर डी सही आंसर हो जाएगा। विटामिन बी सिक्स की कमी से मानव में होता है तो रक्त अल्पता रोग हो जाता है, ऑप्शन नंबर सी सही आंसर है। पेप्सिन एक उदाहरण है, तो पेप्सिन एक एंजाइम का उदाहरण है, ऑप्शन नंबर ए सही आंसर हो जाएगा। एक स्वाभाविक मानव एक मिनट में श्वास लेता है, एक मिनट में 16 से 18 बार श्वास लेता है, ऑप्शन नंबर सी सही आंसर हो जाएगा। टेट्रा एथिल लेड मतलब टीईएल पेट्रोल में क्यों मिलाया जाता है? तो अपस्फोटन रोधी दर को बढ़ाने के लिए, ऑप्शन नंबर यहाँ पर डी सही आंसर है। मानव शरीर में प्रचुर मात्रा में तत्व कौन सा पाया जाता है? तो ऑक्सीजन मानव शरीर में प्रचुर मात्रा में पाया जाने वाला तत्व है। मानव रक्त का पीएच मान लगभग कितना होता है? तो रक्त का पीएच मान आपका होता है 7.4, ऑप्शन नंबर बी सही आंसर हो जाएगा। किस प्रक्रम द्वारा कपूर आसानी से शुद्ध किया जाता है? तो उसका अपनाया जाता है ऊर्ध्वपातन की विधि, ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा।
कार्बन का न्यूनतम प्रतिशत किसमें है? तो इसमें से सबसे ज्यादा कम कार्बन आपका पिटवे लोहे में है। ऑप्शन नंबर सी पिटवा लोहा राइट आंसर है। अत्यधिक आघात वर्ध धातु कौन सी है? तो अत्यधिक आघात वर्ध धातु आपकी इनमें से सोना है। ऑप्शन नंबर डी सही आंसर है सोना। रक्त में कौन सा तत्व नहीं पाया जाता? तो रक्त में आपका क्रोमियम नहीं पाया जाता। Option number D chromium right answer हो जाएगा। आलू के अंकुर उपयोगी हैं, तो आलू के अंकुर जो है जनन के लिए उपयोगी हैं। ऑप्शन नंबर सी सही आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित में से किस पौधे के वृद्धि में सबसे कम जल की आवश्यकता होती है? तो सबसे जल की आवश्यकता होती है बबूल में। Option number B option number A बबूल सही आंसर है। विद्युत चुंबक के रूप में सामान्यतः किस धातु का प्रयोग होता है? तो विद्युत चुंबक के रूप में नर्म लोहे का प्रयोग होता है। ऑप्शन नंबर बी नर्म लोहा यहाँ पर राइट आंसर है इस प्रश्न के लिए। गोबर गैस का प्रमुख अवयव कौन सा है? तो मीथेन गोबर गैस का प्रमुख अवयव है। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। आइसक्रीम में जटिल आइसक्रीम में जिलेटिन क्यों मिलाया जाता है? तो आइसक्रीम में जिलेटिन प्रशीतक को धृत करने हेतु मिलाया जाता है। Option number A right answer हो जाएगा। कोशिका विभाजन के समय स्पष्ट दिखाई देते हैं, तो गुणसूत्र कोशिका विभाजन के समय स्पष्ट दिखाई देते हैं। ऑप्शन नंबर बी सही आंसर है। जराविक सेवन क्या है? तो जराविक सेवन एक कृत्रिम हृदय है। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर राइट आंसर है। विश्व वन्यजीव कोष की स्थापना कब की गई थी? तो विश्व वन्यजीव कोष की स्थापना 1973 में की गई थी। Option number A right answer हो जाएगा। डबल रोटी के निर्माण में किस कवक का प्रयोग किया जाता है? तो डबल रोटी के निर्माण में आपका सैक्रोमाइसिस का प्रयोग किया जाता है। Option number D right answer हो जाएगा। एचआईवी सर्वाधिक नष्ट करता है, तो एचआईवी जो है ये टी कोशिकाओं को सर्वाधिक नष्ट करता है। ऑप्शन नंबर सी सही आंसर है आपका। दोहरा निषेचन होता है, तो जो दोहरा निषेचन होता है वो होता है आवृत बीजी पौधों में। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर राइट आंसर है। जीव द्रव्य की खोज किसने की? तो जीव द्रव्य की खोज ह्यूगो वॉन मॉल ने की। ऑप्शन नंबर यहाँ पर डी सही आंसर है। मलेरिया दिवस कब मनाया जाता है? तो मलेरिया दिवस आपका 25 अप्रैल को मनाया जाता है। ऑप्शन नंबर डी इस प्रश्न के लिए सही आंसर है। भोजन पत्र किस पेड़ की छाल से प्राप्त होता है? तो भोजन पत्र आपका बैट्यूला की छाल से प्राप्त होता है। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर राइट आंसर इस प्रश्न के लिए। म्यूटेशनवाद की जनक कौन है? तो म्यूटेशनवाद के जनक आपके Hugo de Vries, option number D यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। पादप शरीर क्रिया विज्ञान का पिता किसे कहा जाता है? तो पादप शरीर क्रिया विज्ञान का पिता स्टीफन हेंस को कहा जाता है। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर राइट आंसर है इस प्रश्न के लिए। एनाटॉमी विज्ञान की वह शाखा है जिसमें अध्ययन किया जाता है, तो एनाटॉमी में आपका प्राणी एवं पौधों की संरचना का अध्ययन किया जाता है। Option number A right answer हो जाएगा। मिर्गी एक बीमारी है, तो मिर्गी जो है स्नायु प्रणाली की एक बीमारी है। ऑप्शन नंबर बी सही आंसर इस प्रश्न के लिए।
एवोगाड्रो संख्या का मान कितना होता है? तो नाइन एवोगाड्रो संख्या होती है आपकी सिक्स पॉइंट ज़ीरो टू दस के ऊपर तेईस की घात। ऑप्शन नंबर यहाँ पर बी इस प्रश्न के लिए सही आंसर है। दूरी मापने की सबसे बड़ी इकाई क्या है? तो दूरी मापने की आपकी सबसे बड़ी इकाई है पारसेक। ऑप्शन नंबर यहाँ पर पारसेक बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा इस प्रश्न के लिए। एक प्रकाश वर्ष कितना होता है? तो एक प्रकाश वर्ष में आपका होता है nine point four six into ten to the power आपका पंद्रह, ठीक है, दस के ऊपर पंद्रह की घात, नौ दशमलव चार छह दस के ऊपर पंद्रह की घात। एक लीटर कितने गैलन के बराबर होता है? एक लीटर होता है आपका zero point two six four two gallon के बराबर। Option number A right answer हो जाएगा। एक फर्मी में कितना मीटर होता है? तो एक फर्मी में आपका होता है दस के ऊपर माइनस पंद्रह की घात metre. Option number B right answer हो जाएगा। लॉगरिथम के आविष्कारक कौन है? तो लॉगरिथम के आविष्कारक जो हैं उनका नाम है जॉन नेपियर। ऑप्शन नंबर यहाँ पर सी सही आंसर है, जॉन नेपियर जी। क्वांटम सिद्धांत के प्रतिपादक कौन है? तो क्वांटम सिद्धांत मैक्स प्लांक, ऑप्शन नंबर यहाँ पर सी राइट आंसर हो जाएगा। वायुमंडल की आर्द्रता को मापने वाला यंत्र कौन सा है? तो वायुमंडल की आर्द्रता हाइग्रोमीटर से नापी जाती है। ऑप्शन नंबर बी सही आंसर हो जाएगा। एक एंगस्ट्रम मात्रक बराबर होता है, तो एक एंगस्ट्रम होता है आपका दस के ऊपर माइनस दस की घात मीटर। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। पृथ्वी के उपग्रह का कक्षीय वेग निर्भर करता है, तो ये कक्षा की त्रिज्या पर निर्भर करता है। ऑप्शन नंबर ए इस प्रश्न के लिए राइट आंसर हो जाएगा। एस्टिग्मो एस्टिग्मेटिज्म एक बीमारी है, तो एस्टिग्मेटिज्म जो बीमारी है वो आंखों से संबंधित बीमारी है। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। विश्व स्वास्थ्य दिवस कब मनाया जाता है? तो विश्व स्वास्थ्य दिवस आपका सात अप्रैल को मनाया जाता है। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। भारत में किस शिलाश्रय से सर्वाधिक चित्र प्राप्त हुए हैं? तो सबसे ज्यादा जो है वो भीमबेटका से प्राप्त हुए हैं। यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी भीमबेटका इस प्रश्न के लिए सही आंसर हो जाएगा। अगला देखिए, भारत के निम्नलिखित किस राज्य की सीमा नेपाल से मिलती है? तो यहाँ पे जो ऑप्शंस दिए गए उसमें से सिक्किम की सीमा जो है वो नेपाल से मिलेगी। ऑप्शन नंबर बी सिक्किम सही आंसर हो जाएगा। जून से सितंबर के बीच भारत में कौन सी ऋतु रहती है? तो जून से सितंबर के बीच भारत में वर्षा ऋतु रहती है। ऑप्शन नंबर सी सही आंसर हो जाएगा। भारत का सबसे प्राचीन भूखंड कौन सा है? तो भारत का सबसे प्राचीन भूखंड प्रायद्वीपीय पठार है। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर प्रायद्वीपीय पठार राइट आंसर है। निम्नलिखित में से कौन सी चोटी भारत में स्थित नहीं है? तो यहाँ पे जो ऑप्शन दिए गए इसमें से आपकी माउंट एवरेस्ट भारत में स्थित नहीं है। Option number C Mount Everest right answer हो जाएगा। माउंट एवरेस्ट नेपाल में स्थित है। नेपाल में माउंट एवरेस्ट को क्या कहा जाता है? कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए, नेपाल में माउंट एवरेस्ट को क्या कहा जाता है। इनमें कौन केरल को तमिलनाडु से जोड़ता है? तो केरल को तमिलनाडु से जोड़ता है पालघाट दर्रा। यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी पालघाट दर्रा राइट आंसर हो जाएगा। भारतीय रंगमंच में यवनिका पर्दा का आरंभ किन्होंने किया था? तो यवनिका पर्दा का आरंभ यूनानियों ने किया था। यहाँ पर यूनानी राइट आंसर हो जाएगा इस प्रश्न के लिए। मेगास्थनीज के अनुसार भारतीय समाज कितने भागों में विभक्त था? तो भारतीय समाज सात भागों में विभक्त था। ऑप्शन नंबर डी सात यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा मेगास्थनीज के अनुसार।
भारतीयों के लिए सिल्क मार्ग किसने प्रारंभ किया था? तो सिल्क मार्ग प्रारंभ करने का श्रेय जाता है कनिष्क को। ऑप्शन नंबर सी कनिष्क यहाँ पर इस प्रश्न के लिए राइट आंसर हो जाएगा। इंडियन स्टैंडर्ड टाइम और ग्रीनविच मीन टाइम में कितने समय का अंतराल है? तो इन दोनों में साढ़े पाँच घंटे का अंतराल है। हम साढ़े पाँच घंटे आगे हैं ग्रीनविच टाइम से, ग्रीनविच मीन टाइम से हम साढ़े पाँच घंटे आगे हैं। कौन सा वार्षिक मेला ऊँट के व्यापार के लिए प्रसिद्ध है? तो ऊँट के लिए पुष्कर मेला जाना जाता है। ऑप्शन नंबर सी पुष्कर मेला यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा ऊँट के व्यापार के लिए। निम्नलिखित में वह कौन सा राज्य है जिससे होकर कर्क रेखा गुजरती है? तो कर्क रेखा आठ राज्यों से होकर गुजरती है, उनमें से यहाँ पर जो ऑप्शन है झारखंड है। इसके अलावा जो जो राज्य हैं मैंने एक वीडियो में और पूछा था, दोबारा कमेंट करके बताइए कर्क रेखा भारत के किस किस राज्य से होकर गुजरती है। कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूरे नाम बताइए कौन कौन से आठ राज्य हैं। जो पढ़ने वाले स्टूडेंट है वो जरूर बताएँगे। पटकाई बुम, नागा हिल और लुशाई हिल भारत के किस भूभाग में है? तो ये सभी पूर्वोत्तर मतलब नॉर्थ ईस्ट में है, जो सेवन सिस्टर्स है ना उसमें है, वहाँ पर है आपकी पटकाई बुम, नागा हिल्स और लुसाई हिल्स। चौसा का युद्ध किसके किसके बीच में हुआ था? तो चौसा का युद्ध जो हुआ था वो हुमायूं और शेर शाह के बीच में हुआ था। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर चौसा के युद्ध के लिए राइट आंसर हो जाएगा। इतिहासकारों ने राष्ट्रीय सम्राट का दर्जा किसे दिया था? तो राष्ट्रीय सम्राट का दर्जा इतिहासकार ने अकबर को दिया है। अकबर यहाँ पर option number B right answer हो जाएगा, राष्ट्रीय सम्राट के रूप में दर्जा दिया गया है। भारत 2022 जो है, भारत 22 क्या है? तो जो भारत 22 है वो एक्सचेंज ट्रेडेड फंड मतलब ETF है भारत 22। भारत में राजकोषीय नीति में निम्नलिखित में से कौन सा उद्देश्य शामिल नहीं है? तो राजकोष नीति में आपका पूर्ण रोजगार कहीं भी नहीं लिखा है भैया, पता नहीं कब देंगे ये। पूर्ण रोजगार शामिल नहीं है। भारत में सर, सार्वजनिक जो है सर्वाधिक दूध उत्पादन करने वाली जो बकरी है वो कौन से नस्ल की है? तो जमुना पारी बकरी जो होती है ये सर्वाधिक दूध उत्पादन करती है। ऑप्शन नंबर यहाँ पर ए सही आंसर हो जाएगा, जमुना पारी। प्रतिवर्ष हाथी महोत्सव कहाँ मनाया जाता है? तो प्रतिवर्ष हाथी महोत्सव आपका जयपुर में मनाया जाता है। ऑप्शन नंबर बी जयपुर यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा इस प्रश्न के लिए। मैं दम में फाई किस प्रदेश का त्योहार है? तो मैं दम में फाई जो है ये असम का प्रमुख त्योहार है। Option number B Assam right answer हो जाएगा। तोमर राजपूतों द्वारा बनवाया गया किला राज पिथौरा कहाँ पर है? तो राज पिथौरा जो किला है वो आपका नई दिल्ली में है, तोमर राजपूतों द्वारा बनवाया गया किला है। दादा साहेब फाल्के पुरस्कार की शुरुआत कब से हुई थी? तो दादा साहेब फाल्के की पुरस्कार की शुरुआत उन्नीस सौ उनहत्तर से हुई थी। ऑप्शन नंबर सी सही आंसर हो जाएगा। दोस्तों मैं बीच बीच में आपसे कुछ क्वेश्चन पूछूँगा, उसके आंसर जरूर देना, ठीक है। केंद्रीय भारतीय भाषा संस्थान कहाँ पर है? तो केंद्रीय भारतीय भाषा संस्थान ये आपका मैसूर में है। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा, मैसूर।
नृत्य रूप लटा पद किस नृत्य से संबंधित है? तो जो लटा पद है ये आपका भरतनाट्यम से संबंधित है। ऑप्शन नंबर यहाँ पर बी सही आंसर हो जाएगा, भरतनाट्यम। प्राचीन भीमा देवी मंदिर किस प्रदेश में है? तो भीमा देवी मंदिर आपका हरियाणा में है। ऑप्शन नंबर ए सही आंसर है, हरियाणा। तेरह ताली नृत्य किस प्रदेश का नृत्य है? तो तेरह ताली जो नृत्य है वो आपका राजस्थान से संबंधित नृत्य है। ऑप्शन नंबर बी राजस्थान यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित में से क्या नागर, द्रविड़ और वेसर शैली की सही व्याख्या है? तो नागर, द्रविड़ और वेसर ये तीनों जो है मंदिर निर्माण की तीन भारतीय शैलियाँ हैं, बहुत फेमस हैं। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर मंदिर निर्माण की शैलियाँ इस प्रश्न के लिए राइट आंसर हो जाएगा। केंद्रीय बौद्ध अध्ययन संस्थान कहाँ पर स्थित किया गया है? तो केंद्रीय बौद्ध अध्ययन संस्थान ये जम्मू कश्मीर में स्थित है। यहाँ पर option number B Jammu Kashmir इस प्रश्न के लिए राइट आंसर हो जाएगा। मैत्री मंदिर कहाँ पर स्थित है? तो मैत्री मंदिर आपका पुडुचेरी या पौंडीचेरी में स्थित है। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर पौंडीचेरी बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अब आपके लिए सरप्राइज क्वेश्चन, आपको बताना है पाकिस्तान का एकमात्र स्वामी नारायण मंदिर पाकिस्तान का एकमात्र कहाँ पर है? आपको दो ऑप्शन दे रहा हूं मैं, इस्लामाबाद और कराची, इनमें से कोई एक सही है। आप मुझे इस प्रश्न का आंसर कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा, इस प्रश्न का आंसर इस्लामाबाद में है या कराची में। बागेश्वरी कमर किस जो है वाद्य यंत्र की पहली और एकमात्र संभावित महिला वादक हैं? तो ये शहनाई बजाती थी बागेश्वरी कमर, और ये शहनाई बजाने वाले में अभी तक जो ज्ञात है उनमें से एक ही महिला है, संभावित एक ही महिला है। महाबलीपुरम के पैगोडा किसके द्वारा बनवाए गए थे? तो महाबलीपुरम के पैगोडा जो है पल्लव द्वारा बनवाए गए थे। ऑप्शन नंबर ए सही आंसर है। कौन सा वेद आधा गद्य और आधा काव्य में है? तो आधा गद्य और आधा काव्य आपका यहाँ पर यजुर्वेद सही आंसर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर डी यजुर्वेद इस प्रश्न के लिए राइट आंसर है। ऋग्वेद के अनुसार दशराज युद्ध किस नदी के किनारे हुआ था? तो प्रसिद्ध दशराज युद्ध जो हुआ था वो पौरुषणी नदी के किनारे हुआ था। आप मुझे कमेंट करके बताएंगे किस नदी को पौरुषणी नदी कहते हैं? आज की कौन सी नदी है जिसका पुराना नाम पौरुषणी परुष्णी नदी था? बताइए, कमेंट बॉक्स में कमेंट करके आंसर दीजिए। जहांगीर ने फारस के राजा शाह अब्बास प्रथम की पेंटिंग के लिए किसे फारस भेजा था? तो फारस भेजा गया था जहांगीर द्वारा बिशन दास को। Option number B Bishan Das यहां पर राइट आंसर है। भारत में झंडा दिवस कब मनाया जाता है? तो सात दिसंबर को भारत में झंडा दिवस मनाया जाता है। ऑप्शन नंबर बी सात दिसंबर इस प्रश्न के लिए राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, राष्ट्रीय गणित दिवस कब मनाया जाता है? तो राष्ट्रीय गणित दिवस मनाया जाता है, आपका यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा बाईस दिसंबर, मतलब ऑप्शन नंबर ए इस प्रश्न के लिए राइट आंसर है गणित दिवस के लिए। अगला क्वेश्चन देखिए, केंद्र शासित प्रदेश लक्षद्वीप के न्यायिक क्षेत्र का कार्य कौन सा न्यायालय करता है? तो लक्षद्वीप जो है वो होता है कर्नाटक, माफ कीजिएगा केरल हाई कोर्ट से operate. Option number A Kerala high court right answer हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, दिल्ली को राष्ट्रीय राजधानी प्रदेश संविधान के किस संशोधन से बनाया गया था? तो संविधान का उनहत्तरवां संविधान संशोधन द्वारा राष्ट्रीय राजधानी प्रदेश बनाया गया था। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा।
भारत के संविधान के निम्नलिखित अनुसूची में से कौन सा नया राज्य बनाने के लिए संशोधित किया जाना है? तो यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा, पहली अनुसूची को आप संशोधित करोगे यदि आपको कोई नया राज्य बनाना है, जैसे कि तेलंगाना बना और भी जितने राज्य बने हैं ना, तो पहली अनुसूची को संशोधित करके बनाया जा सकता है। सीमा प्रबंधन विभाग किस मंत्रालय के अंतर्गत आता है? तो सीमा प्रबंधन विभाग जो विभाग है वो गृह मंत्रालय के अंतर्गत आता है। ऑप्शन नंबर ए सही आंसर हो जाएगा। संविधान का अनुच्छेद 123 किससे संबंधित है? तो अनुच्छेद 123 जो है वो राष्ट्रपति के अध्यादेश से संबंधित है। यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी राष्ट्रपति का अध्यादेश राइट आंसर है। मतदान निगरानी जो है प्रणाली पहली बार किस राज्य में लागू हुई थी? तो मतदान निगरानी प्रणाली सबसे पहले हुई थी लागू गोवा में। ऑप्शन नंबर बी गोवा यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। ईवीएम में अधिकतम कितने प्रत्याशी हो सकते हैं? तो ईवीएम में अधिकतम चौसठ प्रत्याशी हो सकते हैं। ऑप्शन नंबर डी चौसठ प्रत्याशी राइट आंसर हो जाएगा। भारतीय राष्ट्रीय एकता परिषद का अध्यक्ष कौन होता है? तो भारतीय राष्ट्रीय एकता परिषद का जो अध्यक्ष है वो प्रधानमंत्री होते हैं। ऑप्शन नंबर ए प्रधानमंत्री राइट आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन म्यूचुअल फंड को विनियमित करता है? तो म्यूचुअल फंड को विनियमित करना सेबी के अधिकार में है। ऑप्शन नंबर ए सेबी इस प्रश्न के लिए राइट आंसर हो जाएगा। भारत का पहला विशेष आर्थिक क्षेत्र कहाँ है? तो भारत का सबसे पहला विशेष आर्थिक क्षेत्र जो है वो इंदौर है। ऑप्शन नंबर बी इंदौर यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। एग्जीक्यूटिव जो है इकोनॉमी जोन बनाया गया है इंदौर को। भारत से सबसे ज्यादा निर्यात होने वाली समुद्री खाद्य पदार्थ कौन सा है? तो सबसे ज्यादा जो है जमे हुए झींगों को निर्यात किया जाता है। ऑप्शन नंबर ए जमे हुए झींगे इस प्रश्न के लिए राइट आंसर हो जाएगा। भारत के व्यापार का कितना प्रतिशत समुद्र द्वारा होता है? तो कम से कम पंचानवे प्रतिशत जो व्यापार है हमारे देश का वो समुद्र द्वारा होता है। ऑप्शन नंबर डी समुद्र यहाँ पर right answer, ninety five percent right answer है। शिवरामन समिति की सिफारिशों के आधार पर निम्नलिखित में से किसकी स्थापना की गई थी? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत ज्यादा। तो शिवरामन समिति की सिफारिशों पर नाबार्ड बना था। नाबार्ड का फुल फॉर्म कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए। नाबार्ड का फुल फॉर्म कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए। उन्नीस सौ बयासी में बना था ये। कमेंट करिए नाबार्ड का फुल फॉर्म। सुनहरी क्रांति निम्नलिखित में से किसके लिए सर्वाधिक प्रसिद्ध है? तो जो सुनहरी क्रांति है यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा आपका इस प्रश्न के लिए राष्ट्रीय बागवानी mission, option number A right answer हो जाएगा। निम्नलिखित में से किस उद्योग को चाइल्ड ऑफ प्रोटेक्शन कहा जाता है? तो चाइल्ड ऑफ प्रोटेक्शन कहा जाता है चीनी उद्योग को। ऑप्शन नंबर डी चीनी उद्योग यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, भारत का सबसे बड़ा नमक उत्पादक राज्य कौन सा है? तो सबसे बड़ा नमक उत्पादक राज्य आपका गुजरात है। Option number A Gujarat right answer हो जाएगा। चार भारचुक्की प्रपात भारत के किस राज्य में स्थित है? तो भारचुक्की प्रपात जो है वो कर्नाटक में स्थित है। ऑप्शन नंबर डी कर्नाटक यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा इस प्रश्न के लिए। ताबो मठ किस राज्य में स्थित है? तो जो ताबो मठ है वो हिमाचल प्रदेश में स्थित है। ऑप्शन नंबर यहाँ पर ए राइट आंसर है, हिमाचल प्रदेश। भारत का सबसे बड़ा सबसे लंबा राष्ट्रीय राजमार्ग कौन सा है? तो सबसे लंबा राष्ट्रीय राजमार्ग है आपका एन एच चवालीस। ऑप्शन नंबर डी इस प्रश्न के लिए सही आंसर है।
कायाल नामक भौगोलिक संरचना भारत में किस राज्य में पाई जाती है? तो कायाल जो है ये पाई जाता है आपका केरल में, ऑप्शन नंबर बी सही आंसर हो जाएगा केरल। मणि मणिकर्म कर्ण गर्म जल स्रोत किस राज्य में है? तो मणिकर कर्ण गर्म जल स्रोत जो है वो आपका हिमाचल प्रदेश में है, option number A Manikaran Himachal Pradesh right answer हो जाएगा। 2010 में किस बंदरगाह को भारत का तेरहवां प्रमुख बंदरगाह घोषित किया गया था? तो भारत का तेरहवां प्रमुख बंदरगाह बना था पोर्ट ब्लेयर, ऑप्शन नंबर यहाँ पर सी सही आंसर हो जाएगा, पोर्ट ब्लेयर। राष्ट्रीय खाद्य प्रौद्योगिकी उद्यमशीलता एवं प्रबंधन संस्थान किस राज्य में है? तो इस प्रश्न का आंसर आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएँगे। मैंने आपसे अभी तक दो तीसवा क्वेश्चन पूछा है, इसके बाद आप ये वाला जो क्वेश्चन है 61 इसका आंसर कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए। मैंने दो तीन क्वेश्चन आपसे पूछे हैं, कोशिश करो सभी प्रश्नों के आंसर कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताने के। Bharat Myanmar friendship road Bharat के किस राज्य में, किस राज्य को म्यांमार से जोड़ती है? तो भारत म्यांमार फ्रेंडशिप रोड जो है वो मणिपुर को जोड़ती है, यहाँ पर मणिपुर को म्यांमार से जोड़ती है, option number A right answer हो जाएगा। भारत के अंडमान व निकोबार द्वीप की समुद्री सीमा किसके साथ लगती है? तो अंडमान और निकोबार की समुद्री सीमा थाईलैंड और इंडोनेशिया के साथ लगती है, ऑप्शन नंबर ए सही आंसर हो जाएगा, थाईलैंड और इंडोनेशिया। भारतीय मानक समय किस अक्षांश पर स्थित है? तो भारतीय मानक समय साढ़े बयासी दशमलव पांच डिग्री ईस्ट में स्थित है, ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, भारतीय रेलवे को कितने जोन में बांटा गया है? तो भारतीय रेलवे को 18 जोनों में बांटा गया है। यहाँ पर कोई भी ऑप्शन सही नहीं है आपका, 18 जोन है भारतीय रेलवे में। यहाँ पर ये सभी ऑप्शन आपके जो हैं ये पूरे ऑप्शन गलत हैं, ठीक है, 18 जोन है। भारत में मूँगा रेशम किस एकमात्र राज्य द्वारा उत्पादित किया जाता है? तो जो मूँगा रेशम है वो असम द्वारा उत्पादित किया जाता है, ऑप्शन नंबर बी असम यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। भारत में स्टार्च केमिकल लिमिटेड की स्थापना यमुनानगर में कब हुई थी? तो स्टार्च केमिकल लिमिटेड की स्थापना 1938 में यमुनानगर में हुई थी। अगला क्वेश्चन देखिए, भारत की पहली पूर्णकालिक वित्त मंत्री कौन बनी? तो भारत की पहली पूर्णकालिक वित्त मंत्री जो है वो है Nirmala Sitharaman ji, option number B सही आंसर हो जाएगा। जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया की रिपोर्ट के मुताबिक भारत का 35% ग्रेफाइट भंडार किस राज्य में मौजूद है? तो भारत का 35% ग्रेफाइट भंडार अरुणाचल प्रदेश राज्य में मौजूद है, option number C Arunachal Pradesh right answer हो जाएगा। भारत का पहला ग्रीन कार लोन किस बैंक ने लॉन्च किया है? तो ग्रीन कार लोन जो लॉन्च किया गया है वो भारतीय स्टेट बैंक द्वारा लॉन्च किया गया है, ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया, जिसको एसबीआई भी बोलते हो। विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक 2019 में भारत को कौन सा स्थान मिला है? तो इस सूचकांक में भारत को मिला है 140वें स्थान, ऑप्शन नंबर सी सही आंसर हो जाएगा। भारतीय रेल परिवहन दिवस कब मनाया जाता है? तो रेल परिवहन दिवस मनाया जाता है आपका 16 अप्रैल को, option number A right answer है। भारत का पहला चौसठ बिट माइक्रो प्रोसेसर कौन बनाएगी? तो ये बनाएगी सीडेक कंपनी, चौसठ बिट माइक्रो प्रोसेसर भारत का पहला।
भारत और किस देश के बीच बोल्ड कुरुक्षेत्र 2019 युद्ध अभ्यास आयोजित किया गया? तो बोल्ड कुरुक्षेत्र 2019 ये सिंगापुर और भारत के बीच में आयोजित किया गया। ऑप्शन नंबर बी सही आंसर हो जाएगा। प्रवासी भारतीय दिवस हर साल का मनाया जाता है तो 9 जनवरी को प्रवासी भारतीय दिवस मनाया जाता है। ऑप्शन नंबर सी 9 जनवरी राइट आंसर है। भारत में मिशन इंद्रधनुष अभियान संबंधित है तो मिशन इंद्रधनुष अभियान जो है बच्चों के टीकाकरण से संबंधित है। ऑप्शन नंबर बी सही आंसर हो जाएगा, बच्चों के टीकाकरण से। भारतीय नेपोलियन की उपाधि किसे दी गई है? तो भारतीय नेपोलियन की उपाधि जो दी गई है वो समुद्रगुप्त को दी गई है। ऑप्शन नंबर बी सही आंसर है, समुद्रगुप्त। निम्नलिखित में से कौन भारत का पहला परमाणु रिएक्टर है? तो सबसे पहला परमाणु रिएक्टर है आपका Apsara. Option number A right answer हो जाएगा। भारत की पहली महिला कार चालक कौन थी जिसको लाइसेंस मिला है? तो भारत की पहली महिला कार चालक थी सुजैन ब्रियल। ऑप्शन नंबर यहाँ पर सी सही आंसर हो जाएगा इस प्रश्न के लिए। निम्नलिखित में से कौन भारत का पहला टेस्ट ट्यूब परखनली बच्चा है था? तो टेस्ट ट्यूब परखनली बच्चा Durga Agarwal. Option number B यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित भारत भारतीयों में से किसने मोटरसाइकिल का विश्व मोटरसाइकिल पर विश्व भ्रमण किया था? तो मोटरसाइकिल पर पूरा जो विश्व घूमे उनका नाम है भारद्वाज दयाला। ऑप्शन नंबर यहाँ पर डी सही आंसर है। प्रथम भारतीय जिसे मिस्टर यूनिवर्स से सम्मानित किया गया था, तो सबसे पहला भारतीय मनोहर एच, जो कि मिस्टर इंडियन मिस्टर यूनिवर्स से सम्मानित किए जा चुके हैं ये। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगले क्वेश्चन का आंसर आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताओ। क्वेश्चन है, भारत में सशस्त्र बलों का सर्वोच्च सेनापति कौन होता है? इस प्रश्न का आंसर आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएँगे। प्रसिद्ध चैडविक झरना कहाँ पर स्थित है? तो जो प्रसिद्ध चैडविक झरना है ये आपका शिमला में स्थित है। ऑप्शन नंबर बी शिमला इस प्रश्न के लिए राइट आंसर हो जाएगा। भारत में पुर्तगाली संस्कृति कहाँ पर पाई जाती है? तो पुर्तगाली जो है वो पोर्तुगीज, वो आपके गोवा में सबसे ज्यादा पाए जाते हैं। गोवा में बहुत समय तक रुके। आपको कमेंट करके बताना है गोवा कब आजाद हुआ, पुर्तगाली लोग जो थे वो गोवा से कब गए थे? आपको ये प्रश्न का आंसर कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है, ठीक है। पुर्तगाली लोग गोवा से कब गए थे। अगला क्वेश्चन, हाल ही में भारतीय भारोत्तोलन महासंघ के अध्यक्ष के रूप में इनमें से किसे चुना गया है? तो भारतीय भारोत्तोलन अध्यक्ष जो बने हैं, यहाँ पर इस प्रश्न के लिए सही आंसर क्या हो जाएगा? सहदेव यादव। ऑप्शन नंबर आपका सी सही आंसर हो जाएगा, सहदेव यादव। अगला क्वेश्चन देखिए, हाल ही में अमृतांज हेल्थ केयर ने किसे अपना ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया है? तो अमृतांज हेल्थ केयर ने बजरंग पूनिया को अपना ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया है। Option number D Bajrang Punia right answer हो जाएगा। हाल ही में प्रधानमंत्री मोदी ने कहा तीन दिवसीय जो है अर्बन कॉन्क्लेव का उद्घाटन किया था? तो लखनऊ में तीन दिवसीय अर्बन कॉन्क्लेव का उद्घाटन किया गया है मोदी जी द्वारा। हाल ही में ऐश्वर्य प्रताप तोमर ने जूनियर वर्ल्ड चैंपियनशिप में कौन सा पदक जीता था? तो ऐश्वर्य प्रताप तोमर, इनका नाम याद रखना, स्वर्ण पदक जीते हैं ये जूनियर जूनियर वर्ल्ड चैंपियनशिप में स्वर्ण पदक, ऑप्शन नंबर सी। हाल ही में किस राज्य सरकार ने मनरेगा मजदूरों का मानदेय बढ़ाने की घोषणा की है? तो ये उत्तर प्रदेश सरकार ने बोला है कि जो मनरेगा मजदूर हैं उनका मानदेय बढ़ाया जाएगा।
हाल ही में किस राज्य की जीआई टैग वाली मिठाई मिहीदाना की पहली खेप बेहतरीन जो है बहरीन निर्यात की गई है, बहरीन एक देश है, वहाँ भेजी गई है, तो पश्चिम बंगाल की ये मिठाई है। ऑप्शन नंबर डी सही आंसर हो जाएगा, पश्चिम बंगाल की। हाल ही में भारतीय इस्पात संघ के महासचिव कौन नियुक्त किए गए हैं? इस्पात संघ के महासचिव बने हैं Alok Sahay ji, option number B Alok Sahay ji right answer है। हाल ही में आरबीआई ने किसे एनबीएफसी का प्रशासक नियुक्त किया है? तो एनबीएफसी का, का प्रशासक रजनीश शर्मा जी को बनाया गया है। ऑप्शन नंबर सी सही आंसर हो जाएगा। ऑस्ट्रेलियाई धरती पर टेस्ट शतक बनाने वाली पहली भारतीय महिला कौन बन गई है? तो इनका नाम है स्मृति मंधाना। इन्होंने ऑस्ट्रेलियाई धरती पर जो है टेस्ट क्रिकेट में शतक जड़ लिया है, याद रखिएगा। हाल ही में दालचीनी की संगठित खेती शुरू करने वाला पहला राज्य कौन सा है? तो दालचीनी जो है हिमाचल प्रदेश इसकी खेती शुरू करने वाला पहला राज्य बन गया है, संगठित खेती। हाल ही में केंद्र सरकार ने मशहूर कॉमेडी लेक्चर चाचा चौधरी को किस मिशन का आधिकारिक शुभंकर घोषित किया है? तो चाचा चौधरी नमामि गंगे मिशन के आधिकारिक शुभंकर बने हैं। Option number A right answer है। हाल ही में भारत में स्टारलिंक सैटेलाइट ब्रांड ब्रॉडबैंड उद्यम का प्रमुख किसे नियुक्त किया गया है? तो स्टारलिंक सैटेलाइट ब्रॉडबैंड इसका जो है संजय भार्गव जी को इसका जो है प्रमुख नियुक्त किया गया है। ऑप्शन नंबर सी सही आंसर है। 2021 का फिजियोलॉजी या मेडिसिन का नोबेल पुरस्कार किसे मिला है? तो 2021 का फिजियोलॉजी या मेडिसिन का जो अवार्ड मिला है, नोबेल पुरस्कार मिला है, वो ए और बी दोनों को मिला है। मतलब डेविड जो है जूलियस और अर्डेम पोटापोशियन, ऑप्शन नंबर यहाँ पर सी सही आंसर हो जाएगा, इन दोनों को मिला हुआ है। हाल ही में किस राज्य ने वोडा कोलम चावल का जीआई टैग जो है हासिल कर लिया है? तो महाराष्ट्र ने इस चावल को जीआई टैग प्रदान जो है ले लिया है, हासिल कर लिया है। कौन सा चावल है? वोडा कोलम चावल। हाल ही में किस राज्य की उमंगोट नदी को भारत की सबसे स्वच्छ नदी घोषित किया गया है? तो उमंगोट नदी जो है वो मेघालय की नदी है, ये भारत की सबसे स्वच्छ नदी इसको घोषित किया गया है। किस राज्य ने प्रशासन शहरों शहरों के संघ और प्रशासन गाँव के संघ अभियान शुरू किया है? तो ये जो है राजस्थान सरकार ने शुरू किया है प्रशासन शहरों के संघ, प्रशासन गाँव के संघ। हाल ही में घनश्याम नायक का निधन हुआ है, वे क्या थे? तो घनश्याम घनश्याम नायक एक अभिनेता थे, ऑप्शन नंबर सी सही आंसर हो जाएगा। हाल ही में विश्व पशु दिवस कब मनाया गया है? तो विश्व पशु दिवस आपका चार अक्टूबर, ऑप्शन नंबर सी सही आंसर हो जाएगा। किस देश ने पहली बार हाइपरसोनिक जिरकॉन का सफल परीक्षण किया है? तो रूस ने हाइपरसोनिक जिरकॉन का सफल परीक्षण किया है, option number A right answer है। हाल ही में चालीसवां भारतीय अंतर्राष्ट्रीय व्यापार मेला कहाँ आयोजित किया गया है? तो चालीसवां अंतर्राष्ट्रीय व्यापार मेला नई दिल्ली में आयोजित किया गया है, option number A right answer है। किसने सुदर्शन भारत परिक्रमा को हरी झंडी दिखाई? तो सुदर्शन भारत परिक्रमा को अमित शाह ने हरी झंडी दिखाई, option number C Amit Shah ji right answer है। हाल ही में स्वतंत्रता सेनानी तिरुपुर कुमारन के नाम पर किस राज्य में सड़क का नाम रखा गया है? तो कर्नाटक जो है यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा इस प्रश्न का तमिलनाडु।
तमिलनाडु में जो है तिरुपुर कुमारन एक स्वतंत्रता संग्राम सेनानी थे, उनके राज्य पर एक सड़क का नाम रखा गया है। किस राज्य के इकतीसवें ज़िले विजयनगर का उद्घाटन किया गया है? तो विजयनगर जो है कर्नाटक का इकतीसवां जिला, ऑप्शन नंबर यहाँ पर ए राइट आंसर हो जाएगा इस प्रश्न के लिए। हाल ही में रेटिंग एजेंसी क्रिसिल का एमडी एंड सीईओ किसको नियुक्त किया गया है? तो इसके सीईओ और एमडी अमीश मेहता जी बन गए हैं, ऑप्शन नंबर बी सही आंसर है। किस देश के प्रधानमंत्री के रूप में अबी अहमद ने दूसरी बार शपथ ली? तो अबी अहमद जी <clears throat> ये इथोपिया के प्रधानमंत्री के बन गए हैं दूसरी बार लगातार। भारत के पहले खेल मध्यस्थता केंद्र का उद्घाटन किसने किया? तो खेल मध्यस्थता केंद्र का उद्घाटन किरण रिजिजू जी ने किया है, ऑप्शन नंबर सी सही आंसर है। हाल ही में वीरेंद्र लाकड़ा ने संन्यास की घोषणा की है, वे किस खेल से संबंधित है? तो वीरेंद्र लाकड़ा जी ये हॉकी से संबंधित है, ऑप्शन नंबर बी सही आंसर है। किसने जो है क्रेडिट मेट का हंड्रेड प्रतिशत स्वामित्व हासिल कर लिया है? तो क्रेडिट मेट कंपनी है जो, उसको पेटीएम ने खरीद लिया है, स्वामित्व हासिल कर लिया hundred percent, option number A. Chhattisgarh से संबंधित किस व्यक्ति का नॉर्वे का गांधी पत्रकारिता सम्मान से सम्मानित किया गया है? तो नॉर्वे का Gandhi doctor Sushil Trivedi ji, option number B यहां पर सुशील त्रिवेदी जी राइट आंसर है। छत्तीसगढ़ राज्य के जो है गौठानों में गोबर से बिजली उत्पादन की परियोजना का वर्चुअल शुभारंभ मुख्यमंत्री द्वारा किस ग्राम पंचायत से किया गया था? तो ये राखी ग्राम पंचायत है जहां पर गोबर से बिजली परियोजना का शुभारंभ हुआ है। किनको भारतवंशी को उपभोक्ता वित्तीय सुरक्षा ब्यूरो का प्रमुख नियुक्त किया गया है? तो उपभोक्ता वित्तीय सुरक्षा ब्यूरो का प्रमुख ये नियुक्त किया गया है रोहित चोपड़ा जी को, ऑप्शन नंबर सी यहां पर सही आंसर है। राष्ट्रीय क्रॉस कंट्री चैंपियनशिप की मेजबानी कौन करेगा 2022 में, जो कि छप्पनवीं है? तो नागालैंड इसकी मेजबानी करेगा राष्ट्रीय क्रॉस कंट्री चैंपियनशिप। हाल ही में एशियन टेबल टेनिस चैंपियनशिप में भारतीय टीम को कौन सा पदक मिला है? तो टीटी या टेबल टेनिस में कांस्य पदक जीता है भारत ने, ऑप्शन नंबर बी सही आंसर है। किस राज्य सरकार ने हरा भरा ड्रोन आधारित वन रोपण परियोजना शुरू की है? तो ये शुरू की गई है महाराष्ट्र सरकार द्वारा, ऑप्शन नंबर डी सही आंसर हो जाएगा। हाल ही में किसने मेरिल मेरिल बोन क्रिकेट क्लब मतलब एमसीसी के अध्यक्ष के रूप में कार्यभार संभाला है? तो एमसीसी क्रिकेट के अध्यक्ष जो बन गए हैं उनका नाम है Clare Connor, option number C इस प्रश्न के लिए राइट आंसर हो जाएगा। हाल ही में किस राज्य ने रेल सुरक्षा तकनीक के लिए जो है आई I S C के साथ समझौता किया है? तो केरल ने इसके साथ समझौता किया है रेल सुरक्षा तकनीक के लिए। हाल ही में लीवा मिस दीवा 2021 का खिताब किसने जीता है? तो लीवा मिस दीवा ये जो है आपका Harnaaz Sandhu, option number C इस प्रश्न के लिए सही आंसर हो जाएगा। मित्र शक्ति संयुक्त सैन्य अभ्यास भारत और किस देश के बीच में होता है? तो ये हुआ है आपका भारत और श्रीलंका के बीच में मित्र शक्ति सैन्य अभ्यास। वेटलैंड्स ऑफ इंडिया पोर्टल किसके द्वारा लॉन्च किया गया है? तो ये भूपेंद्र यादव ने wetlands of India portal launch किया है।